नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सभी जानेंगे दिल्ली पब्लिक स्कूल के सक्सेस स्टोरी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली पब्लिक स्कूल को हम लोग डीपीएस के नाम से भी जानते हैं। दिल्ली पब्लिक स्कूल एक ऐसी संस्था कहिए फिर एक ऐसी इंस्टीट्यूशन कहिए भारत में जो कि one of the best largest school institution बन गई है। भारत के अंदर भी और कई जगहों पे अब्रॉड में भी अब इनके ब्रांचेस ओपन हो रहे हैं और दिल्ली पब्लिक स्कूल को अब one of the best private schools की ख्याति भी प्राप्त हो रही है और ये एक अच्छे स्कूल्स के रूप में इनके ब्रांचेस उभर के आ रहे हैं। दिल्ली पब्लिक स्कूल का जो एफिलिएशन है वो सीबीएसई न्यू दिल्ली के द्वारा किया गया है। और दिल्ली पब्लिक स्कूल की हम बात करेंगे कि फाउंडर कौन है और दिल्ली पब्लिक स्कूल को इस्टेब्लिश किसने किया है, तो वो है पिंकेश बरजातिया जी। पिंकेश बरजातिया जी ने 1949 को दिल्ली पब्लिक स्कूल को इस्टेब्लिश किया है एक सोसाइटी के रूप में। उसके बाद इसे अनंत बरजातिया ने संभाला है, जिसे बाद में अनंत बरजा-, अनंत बरजातिया को वाइस चेयरमैन बना दिया गया दिल्ली पब्लिक स्कूल सोसाइटी का। दिल्ली पब्लिक स्कूल को सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत एक सोसाइटी के रूप में रजिस्टर किया गया है 1949 में। और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट, आप इसके फैमिली के बारे में, इसके फाउंडर के बारे में जानकारी आपको D P S family dot O R G पर मिल जाएगा। आप वहां से इसके ऑफिशियल डिटेल्स को भी जान सकेंगे, इनके फैमिली के, इनके कौंसिल के बारे में। दिल्ली पब्लिक स्कूल का सबसे पहला ब्रांच 1949 में Delhi public school Mathura road पे इस्टेब्लिश किया गया, खोला गया। इससे पहले इस स्कूल, इससे पहले Delhi pub, Delhi church public school के नाम से आज़ादी के पहले स्कूल यहाँ पे चलाया जाता था, जिसे आज़ादी के बाद नवीन भारत स्कूल का नाम दे दिया गया और उसी को बाद में रजिस्टर्ड करके 1949 में रजिस्टर्ड करके एज ए सोसाइटी इसे दिल्ली पब्लिक स्कूल का नाम दिया गया और वहाँ से इसकी इस्टेब्लिशमेंट मानी जाती है। उसके बाद 1972 में Delhi public school R K Puram का इस्टेब्लिशमेंट किया गया। अभी अगर हम पूरे दिल्ली पब्लिक स्कूल की ब्रांचेस की बात करें तो वन ऑफ द बेस्ट, जो सबसे बेस्ट ब्रांच माना जाता है और जहां से अभी तक कई उभरते हुए सितारे भी निकले हैं, वो है आर के पुरम का ब्रांच। दिल्ली पब्लिक स्कूल को एक और समस्या का सामना 2003 में करना पड़ा था। दिल्ली पब्लिक स्कूल के नाम पे 2003 में एक दिल्ली पब्लिक स्कूल ट्रस्ट ने रजिस्ट्रेशन करा के वो पूरे भारत में फ्रेंचाइजीज बांटने लगी थी दिल्ली पब्लिक स्कूल के नाम से। वो लगभग मिलता जुलता लोगो और उनके नाम के द्वारा।
अपनी फ्रेंचाइज बांट रही थी, जिसके खिलाफ 2003 में ही हाई कोर्ट ने दिल्ली पब्लिक स्कूल ट्रस्ट को आदेश किया, दिल्ली पब्लिक स्कूल को फरमान जारी किया कि ये करना बंद कर दे, ये फ्रॉड है, इसे आप बंद कर दे। तो ये केस 2012 तक चला, उसके बाद जाके ये सॉल्व हो पाया और दिल्ली पब्लिक स्कूल ट्रस्ट को बंद करना पड़ा और उसे 10 लाख रुपए हर्जाना भी देना पड़ा। अब हम बात करते हैं कि दिल्ली पब्लिक स्कूल के कुछ ऐसे ब्रांचेस हैं, ये कुछ ऐसे स्कूल्स हैं जो कि सीबीएसई से एफिलिएटेड नहीं हैं, जैसे कि DPS New Town Kolkata, DPS Mega City Kolkata, DPS International School Singapore. ये सारे एफिलिएशन आईसीएसई से है, ये सीबीएसई से एफिलिएटेड नहीं है। अब एक और एफिलिएशन है जो कि DPS International School Saket New Delhi का है, वो आईजीसीएसई से एफिलिएटेड है। तो ये थी दोस्तों कहानी दिल्ली पब्लिक स्कूल की। कुछ और भी फैक्ट्स हैं दिल्ली पब्लिक स्कूल की जिसे आप सभी जानें। डीपीएस सोसाइटी को 1949 में स्टैब्लिश तो किया गया है, लेकिन इसे जेडी टाइलर ने इनेबल किया है और उसे लैंड दिया है, एक सिक्योर लैंड देके स्टार्ट कराया है। तो यही कहानी है दोस्तों दिल्ली पब्लिक स्कूल की। अब ये एक बहुत ही अच्छा स्कूल माना जा रहा है। इसके लगभग 150 के आसपास आपको ब्रांचेस ऑल ओवर वर्ल्ड मिल जाएंगे। इंडिया के साथ साथ अब ये वर्ल्ड में भी कई सारी ब्रांचेस इसके हैं। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। उम्मीद करता हूँ कि ये जो सक्सेसफुल स्टोरी मैंने आप लोगों को DAV public Delhi public school के बारे में दी है, ये आप लोगों को अच्छा लगा होगा। इससे आप लोग मोटिवेट होंगे और कहीं ना कहीं अपने करियर में कुछ स्कूल स्टार्ट करने के, कोई भी बिजनेस स्टार्ट करने के बारे में सोच रहे होंगे तो एक छोटा सा स्टेप लेके ही स्टार्ट करेंगे, करने के लिए आप प्रेरित होंगे और आप ये ठान के चलेंगे कि आप भी आगे चल के बड़ा करेंगे या फिर वो ऑटोमेटिक बड़ा हो जाएगा। तो दोस्तों बने रहिए Tricks Expert के साथ, हम फिर मिलेंगे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।